फरवरी महीने में 28 दिन क्यों होते हैं? हेलो दोस्तों, science फैक्ट एफ ट्वेंटी में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूँ फरवरी महीने में 28 दिन क्यों होते हैं। उससे पहले इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। इस सवाल को जानने के लिए हमें भूतकाल में जाना होगा, तो चलिए समय में पीछे जाते हैं। ये वो समय है जब कैलेंडर की शुरुआत हुई। जानकारी के अनुसार कैलेंडर को सबसे पहले रोमन्स द्वारा बनाया। रोमन्स के जो पहले राजा थे उनके सामने बहुत बड़ी समस्या थी कि बार-बार मौसम बदल रहा है और इसके साथ कई त्यौहार आ रहे हैं, तो मौसम और त्यौहार को निश्चित करने के लिए इन्होंने सबसे पहले मार्च से दिसंबर तक का 10 महीने का कैलेंडर बनाया। इस तरह रोमन साम्राज्य का कैलेंडर मार्च से शुरू होकर दिसंबर पे ख़त्म होता। इस कैलेंडर में जनवरी और फरवरी होता नहीं था। रोमन साम्राज्य में कुछ लोगों ने दिमाग लगाकर कुछ महीने को 31 और कुछ महीने को 30 दिन का बना दिया। इन लोगों ने दो महीने इसलिए छोड़ दिए क्योंकि इन दो महीने में कोई काम नहीं होता, तो कैलेंडर में क्यों रखे। लेकिन कुछ समय बाद इनका कैलेंडर गलत साबित होने लगा, क्योंकि 10 महीने होने के कारण मार्च महीने में जहाँ पहले गर्मी होती थी वहाँ अब मार्च महीने में सर्दी आने लगी। अब इन लोगों को समझ में आ गया कि जो दो महीने छोड़ रहे हैं वो गलत है। इसके बाद रोमन्स के नए किंग ने दो महीने कैलेंडर में ऐड किए और इनके कई साल बाद रोमन्स के तीसरे किंग ने जनवरी और फरवरी महीने को मार्च के आगे लगवा दिए, क्योंकि इन दो महीने में सर्दी होने के कारण कोई काम नहीं करता। जहाँ तक फरवरी में 28 दिन होने का कारण देखा जाए तो वो महीना शायद सबसे लास्ट में बनाया था, इसलिए फरवरी को छोड़कर सभी महीने 31-30 के कर दिए गए और जो बचे 28 दिन वो फरवरी महीने में ऐड कर दिए गए। तो अब हम अपने समय में आते हैं। आपको पता चल गया कि फरवरी महीने में 28 दिन क्यों होते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। Thank you for watching this.